नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेनू तिवारी। ये हमारा खास प्रोग्राम है फिट हैं तो हिट हैं, जिसमें आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि अक्सर आप लोगों ने देखा है कि मम्मी जो होती हैं वो बच्चों के कान में ज़रा सा दर्द होता है तो तेल वगैरह डाल देती हैं ताकि उनको तुरंत आराम मिल जाए। तो ये कितना सही है, कितना गलत है, आज इस बारे में हम बात करने जा रहे हैं। छोटे बच्चे बेहद ही नाजुक होते हैं और इसलिए उनकी देखरेख के दौरान अगर ज़रा सी भी लापरवाही बरती जाए तो इससे उन्हें बहुत अधिक नुकसान भी हो सकता है। दरअसल जब बच्चे बेहद छोटे होते हैं तो न केवल उनका शारीरिक बल्कि मानसिक विकास हो रहा होता है, बल्कि उनका प्रतिरक्षा तंत्र भी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं होता है, जिसके कारण वे बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। ऐसे में माँ उन्हें दवाई देकर के स्थान पर कई तरह के जो घरेलू उपचार होते हैं वो अपनाती हैं, उससे अपने बच्चे को ठीक करने की कोशिश करती हैं। अक्सर हमने देखा है कि बच्चा बीमार होता है या फिर उसके कान में गंदगी हो जाती है या उसके कान में किसी तरह का दर्द हो जाता है तो तेल गर्म करके कुछ बूंदें जो होती हैं बच्चे के कान में डाल दी जाती हैं, इससे उसको कई बार राहत भी मिल जाती है। इसे एक बेहद ही प्रभावी और घरेलू उपाय माना जाता है, लेकिन क्या ये उपाय छोटे बच्चों के लिए सुरक्षित है? तो चलिए आज इस वीडियो में हम आपको बता ही देते हैं। अगर बच्चों के कान में दर्द हो रहा है या फिर उसे कान में जुड़ी कोई समस्या है तो ऐसे में आप उसके कान में तेल डालने के जो बजाय आप इसे कई वजहों से अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि ये कई बार ख़तरनाक भी हो सकता है। इसलिए बच्चों के कानों में तेल नहीं डालना चाहिए। इसकी कई सारी वजह बताई जाती हैं। सबसे पहली जो वजह है वो कोई भी तेल आज पूरी तरह से कीटाणु मुक्त नहीं होता है। पहले के तेल की बात कुछ और थी, अब तरह तरह के केमिकल मिलाकर ही तेल भी बनाए जा रहे हैं, जिससे अगर आप बच्चों के कान में इसका बार बार इस्तेमाल करते हैं तो इससे शिशु के कान में इन्फेक्शन का खतरा जो होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। वहीं छः महीने से कम उम्र के बच्चों की समस्या का इलाज करने के लिए किसी भी तरह के घरेलू उपाय या घरेलू इलाज करने की सलाह नहीं दी जाती है। इससे बच्चे पर विपरीत प्रभाव पड़ने की संभावना होती है। कभी-कभी कान में तेल डालने से पहले माँ तेल को बहुत अधिक गर्म कर देती हैं, जिससे उस बच्चे के कान में और उसके पर्दे होते हैं जो कान के, उसे नुकसान भी पहुंच सकता है। शरीर में जो कई अन्य अंग होते हैं, जैसे बच्चे बच्चे के जो कान होते हैं उसकी सफाई भी उतनी ही ज़रूरी होती है जैसे बाकी शरीर की हम सफाई करते हैं। ऐसे में आप खुद ही घर पर वैद्य बनने की जगह आप एक ईएनटी स्पेशलिस्ट की सलाह भी या फिर चाइल्ड केयर एक्सपर्ट की सलाह भी ले सकते हैं अगर आपका बच्चा छोटा है और उसे बार बार प्रॉब्लम हो रही है तब। वह कुछ दवाइयों के ज़रिए बच्चे के कान में जमी मैल और गंदगी को अच्छे से साफ़ कर देते हैं, जिससे किसी भी तरह का कोई खतरा नहीं हो जाता है और बच्चे को दर्द से भी निजात मिल जाता है। आप उनकी सलाह पर किसी एयर ड्रॉप का इस्तेमाल भी अपने बच्चे के कान में कर सकते हैं तेल की बजाय, क्योंकि आजकल जो तेल है और खाने के जो भी सामान हैं उसमें कई तरह की मिलावट होती है, इसलिए आजकल डॉक्टर इस चीज़ के लिए मना करते हैं कि तेल बच्चे के कान में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि वो दर्द ठीक तो उस समय हो जाएगा लेकिन कई तरह के इन्फेक्शन बाद में होने लगते हैं। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।